Hello everyone, welcome to the session. अगर आप irdai assistant manager exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं और फेज वन में स्पेशली क्वांट को लेके आपको कोई भी डाउट आ रहा है तो ये वीडियो आपके लिए खास है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा क्वांट के लिए ए टू जेड सोल्यूशन, यानी कि कितना पढ़ना है, क्या टारगेट स्कोर होना चाहिए, किस अप्रोच से पढ़ना है, किस लेवल पे पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, कितनी प्रैक्टिस की रिक्वायरमेंट है, कितना टाइम देना है और क्या बचे हुए टाइम में हो जाएगा या नहीं। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, हर एक क्वेश्चन का आपको बहुत ही अच्छा आंसर मिलेगा और अगर आप ये स्ट्रेटेजी फॉलो करेंगे तो यकीनन आप भी बहुत अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पैटर्न से। तो सबसे पहले अगर मैं irdai assistant manager की बात करूं तो क्वांट जो है वो आपके फेज वन एग्जाम में पूछा जाता है और फेज वन एग्जाम में टोटल 160 क्वेश्चन होते हैं, उनमें से 40 क्वेश्चन आपके क्वांट से होते हैं जो कि 40 मार्क्स के ही होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको एक मिनिमम स्कोर भी सेट करना पड़ेगा क्योंकि सेक्शनल कट ऑफ होती है, कोई सेक्शनल टाइमिंग नहीं होती है फेज वन में, कंपोजिट 90 मिनट मिलते हैं, बट जो सेक्शनल कट ऑफ होती है वो यहाँ पे रहती है, वो भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए, तो अब जो आपके सवाल हैं उन सब का मैं बारी बारी से आंसर कर रहा हूँ। पहली जो आपकी प्रॉब्लम होगी जो आपको फेस करने को, जी आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा, that is कि अगर हमारा एग्जाम जैसे बोला था टेंथ अक्टूबर, र्यूमर्स चल रही थी एक डेट, उसी डेट पे होता है, तो क्या इतने दिन में भी पॉसिबल है? तो आंसर होगा यस, तब भी पॉसिबल है। बेशक से बहुत हाई स्कोर नहीं कर पाओगे बट कट ऑफ वगैरह निकालना तो तब भी पॉसिबल है, लेकिन अगर थोड़ा आगे होता है तो फिर आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। पहली चीज तो क्या पॉसिबल है, तो आंसर होगा यस। दूसरी चीज, क्या हमें टारगेट स्कोर रखना चाहिए यहाँ पे? तो पहला आंसर ये क्वेश्चन ही यही था हमारा, फिक्स your target. तो टारगेट स्कोर क्या होना चाहिए? देखो जो सेक्शनल कट ऑफ है पिछली बार वो 25% थी। 25% का मतलब है 10 क्वेश्चन आपको बिल्कुल जीरो रॉन्ग क्वेश्चन 100% एक्यूरेसी के साथ सोल्व करने पड़ेंगे। और मुझे लगता है कि यहां से जो टारगेट स्कोर है आपका वो 20 से 25 इजीली हो सकता है। आपको इतना टारगेट स्कोर जरूर रखना चाहिए क्योंकि जो ओवरऑल कट ऑफ है वो थोड़ा हाई जाती है, तो इसके बाद आपको फिर इतना स्कोर तो करना ही पड़ेगा क्योंकि ओवरऑल आपको फेज वन पेपर क्लियर करना है, ठीक है। उसके बाद फिर पढ़े, कितना पढ़े, ठीक है, तो उसमें आता है फोकस ऑन इंपॉर्टेंट चैप्टर। सिर्फ आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट चैप्टर पे फोकस करना चाहिए। यहाँ पे पूरा सिलेबस कवर करके फायदा नहीं होगा क्योंकि आपको ये भी मालूम होना कि कहां से कितने क्वेश्चन आते हैं। अगर मैं बात करूं ये चार टॉपिक, जैसे सबसे पहला है सिंप्लीफिकेशन, ठीक है। दूसरा टॉपिक जो यहाँ पे होगा that is number series.
तीसरा टॉपिक जो होगा वो होगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन, चौथा टॉपिक होगा डाटा इंटरप्रिटेशन, ठीक है। अगर आप ये चार टॉपिक भी कर लेते हैं तो मिनिमम 25 क्वेश्चन तो आपके यहीं से पूछे जाएंगे, सिर्फ इन चार टॉपिक से। और बाकी का जो अरिथमेटिक वाला पोर्शन बच गया सारा, उसमें सब टॉपिक आते हैं, जैसे आपका, ठीक है, जैसे आपका परसेंटेज है, रेशियो है। देखो परसेंटेज और रेशियो तो आपको डीआई के लिए भी पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि बिना परसेंटेज रेशियो और कैलकुलेशन के डीआई होगा ही नहीं। तो इसके अलावा प्रॉफिट एंड लॉस है, इंटरेस्ट है, ठीक है, सिंपल और कंपाउंड इंटरेस्ट है, एजिज है, पार्टनरशिप है, ठीक है, इसके अलावा टाइम एंड वर्क है, टाइम स्पीड डिस्टेंस है, या मेंसुरेशन है, प्रोबेबिलिटी है। तो ये सारे टॉपिक मिला के इनसे 15 क्वेश्चन होंगे। हो सकता है कि यहाँ से 30 क्वेश्चन भी हो, लेकिन 25 तो जैसा पास्ट ईयर का एनालिसिस हम देखते हैं उस पर जरूर मिलेंगे। तो इन टॉपिक्स पे आपकी अच्छी कमांड होनी ही चाहिए, ठीक है। Simplification, number series, quadratic equation और डीआई। और उसके बाद फिर बाकी टॉपिक आपको लगे, पांच छह टॉपिक पकड़ लो इनमें से जो भी आपको लगे। अगर आपसे टाइम स्पीड डिस्टेंस नहीं हो रहा छोड़ दो, मेंसुरेशन नहीं हो रही छोड़ दो, दूसरे पांच छह टॉपिक पढ़ लो। थोड़ा सा आपको यहाँ फोकस करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद जो तीसरी चीज आपको यहाँ पे करनी है कि अगर मैं मैंने दो क्वेश्चन और बोले थे आपको बीच में कि लेवल क्या होगा, ठीक है, क्वेश्चंस का लेवल क्या होगा। तो यहाँ पे जो क्वेश्चंस का लेवल होगा ना, वो अगर मैं बोलूं लेवल, वो इजी टू मॉडरेट ही होगा, ठीक है। आप बोलोगे इजी, इजी वर्ड तो गलत है सर, मेरा तो मैथ बहुत वीक है, तो यहाँ मैं मॉडरेट वर्ड यूज कर देता हूँ, ठीक है। इसको आप आरबीआई जैसे एग्जाम से कंपेयर मत करना, वहां तो मुश्किल सवाल आते हैं, यहाँ पे ना इजी होंगे ना मुश्किल होंगे, तो मॉडरेट लेवल होता है। जैसे सेबी ग्रेड ए के अंदर, नाबार्ड ग्रेड ए के अंदर, बैंक पीओ के प्री के अंदर होता है, क्लेरिकल के अंदर होता है, तो वैसा लेवल आपको यहाँ पे मिलेगा, ठीक है भाई। तो ये वाली कहानी भी आपकी क्लियर होगी। पहली चीज हो सकता है कि नहीं, बिल्कुल हो सकता है। दूसरी चीज टारगेट कितना रखना चाहिए बता दिया है। तीसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक वो भी बता दिया है। एग्जाम का लेवल कैसा होता है वो भी बता दिया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, राइट सोर्सेज आपको फॉलो करने हैं, ठीक है। अब ये राइट सोर्सेज क्या होंगे, ठीक है। अब राइट सोर्सेज की अगर मैं बात करूं तो मैं बताऊंगा आपको इसी वीडियो में। अब राइट सोर्सेज के अंदर क्या है, पहली चीज तो आती है कि बुक्स, ठीक है, कि सर मैं तो सेल्फ प्रिपेयर कर रहा हूं तो मैं बुक्स कौन सी पढ़ूं, तो ये सारी बुक्स बराबर है। आप किरण पब्लिकेशन ले लो, आर एस अग्रवाल ले लो, अरिहंत ले लो, इन सब का लेवल एक जैसा है। लेकिन दिक्कत क्या है, थोड़ा सा ना अपडेशन तो मांगती है बुक और बहुत जल्दी नहीं होती है, ठीक है। तो आजकल का जो नया सा पैटर्न है, और मैं बहुत बार बोलता हूँ कि सेबी और नाबार्ड के जो रिसेंट पेपर हुए हैं ना प्रीलिम्स, उनका एनालिसिस वीडियो देख लो, जैसा ट्रेंड वहां आया है ऐसा ही ट्रेंड आपको यहाँ भी मिलेगा, ठीक है। तो उसी ट्रेंड के हिसाब से फिर इन सारी बुक्स में से प्रैक्टिस कर लो।
अरुण शर्मा या कैट वाली बुक यहाँ बहुत ज़्यादा लेवल हो जाएगा, लेवल वन तक तो ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा टू कर लिया है ना, वो भी मैक्सिमम है, लेवल वन से ही हो जाना है आपका, ठीक है। तो बुक्स हो गया। उसके बाद हमारे ही चैनल पे क्यूआरई की प्लेलिस्ट है, ठीक है, हमारे इसी चैनल पे क्वांट रीजनिंग इंग्लिश की प्लेलिस्ट है, ठीक है, फॉर आरबीआई, सेबी और नाबार्ड। तो उसके अंदर बेसिक फंडामेंटल के भी क्वेश्चन है, बेसिक फंडा, फंडामेंटल सीरीज शुरू की थी एक हमने, तो वो लेक्चर देख लो, उससे हो जाएगा, ठीक है। और तीसरा, आप हमारे कोर्स से भी जुड़ सकते हैं अगर आपको बिल्कुल वन स्टॉप की मुझे किताबें बहुत सारी रिसर्च करनी करनी है, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है जी। और उसके बाद फिर प्रैक्टिस इज द की, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे ना उतना बेनिफिट होगा, क्योंकि 90 मिनट है, 160 क्वेश्चन है, तो बिना स्पीड के नहीं होगा आपको अच्छी। और ऐसा भी नहीं है कि कट ऑफ पचास साठ जाती है आरबीआई की तरह, ठीक है। आरबीआई की कट ऑफ तो 200 में से 60 से नीचे थी पिछले तीन चार सालों में, इस बार अभी तक पता नहीं चल पाया, बट सिक्सटी सेवेंटीज में ही होंगी, लेकिन यहाँ तो एटी नाइन्टीज में जा रही है 160 में से, तो मतलब अच्छी कट ऑफ है। तो प्रैक्टिस की जो रिक्वायरमेंट होगी तो आपको topic wise, sectional, full length, हर टाइप का यहाँ पे प्रैक्टिस करनी चाहिए, ठीक है। तो मैं ये आपको प्लेलिस्ट भी दिखा देता हूँ और हमारा कोर्स भी बता देता हूँ, तो आपका यहाँ से काम हो जाएगा, ठीक है। चलो, तो एक सेकंड का टाइम मुझे देना पड़ेगा आपको, है ना। अब आप देखेंगे तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल पे ही चलते हैं। हमारा ये EduTap रेगुलेटरी बॉडी है, हमारा यूट्यूब चैनल है। और जब आप ये वाली प्लेलिस्ट कह रहा हूँ मैं, Q R E, R B I grade B, NABARD grade A, ये वाली, ठीक है। जब आप इस प्लेलिस्ट को ओपन करोगे ना, इस प्लेलिस्ट में देखो एक तो आरबीआई के सेशन मिल रहे हैं आपको, ठीक है। ये आरबीआई वाले मत देखना, आरबीआई का लेवल ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो आरबीआई के अलावा आप पीछे जाओगे ना तो बहुत सारे सेशन आ जाएंगे। इसी में हमारी एक ये देखो क्वांट का कंप्लीट रिवीजन, एक ये देखो, ये देखो आरबीआई ग्रेड बी फेज वन के लेक्चर हैं। इससे पहले फंडामेंटल सीरीज आएगी एक, ठीक है। ये देखो ये आरबीआई के ही चल रहे हैं अभी, तो इसी में आपको मिल जाएंगे। मैं ओपन कर देता हूँ पूरा प्रॉपर आपको दिखा दूंगा, ऐसी कोई बात नहीं है, है ना। तो या इनके पार्ट, जैसे यहाँ पे मैम ने दो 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 पार्ट ले रखे हैं, अगर आप देखोगे, ठीक है, कि ये ये देखो ये फाउंडेशन सीरीज ही है आरबीआई के लिए, ठीक है। इस फाउंडेशन सीरीज में ही देख लेना, जैसे मैथ रीजनिंग का पहला लेक्चर है, दूसरा है, लेकिन लेवल थोड़ा हल्के रखना, ठीक है। तो ये फाउंडेशन सीरीज ही है, इसी फाउंडेशन सीरीज को आपको देखना है, सारे लेक्चर आपको मिल रहे हैं। ऐसे ही फिर क्वांट के आप बात करोगे आगे, क्वांट में सिंप्लीफिकेशन, ठीक है, फिर नंबर सीरीज, फिर आप देखोगे तो यहाँ और उसके बाद दूसरे लेक्चर आ जाएंगे जितने भी है। ये देखो basic fundamental, simplification, number series, quadratic equation, part one, part two, percentage, फिर रेशियो, पार्टनरशिप, सारे लेक्चर्स हैं यहाँ। तो ये ये आप ये सीरीज आप देख सकते हो, है ना। चलिए, और उसके बाद फिर आप हमारी वेबसाइट पे जाओगे EduTap.in पे, यहाँ कोर्सेज पे जाना है आपको, और ये आपका IRDAI का यहाँ IRDAI का कोर्स ये रहा, ठीक है। तो IRDAI का कोर्स है हमारा, ये देखो दो कोर्सेज हैं हमारे, एक ये फेज वन और फेज टू का लाइव क्लास कोर्स है और एक ये फेज टू का लाइव क्लास कोर्स है। तो इनसे भी आप जुड़ सकते हो और इनके बारे में पढ़ लेना, इन पे अच्छा खासा डिस्काउंट भी मिल रहा है। यहाँ कुछ सैंपल मटेरियल भी है नीचे, ये भी आप देख सकते हो, ठीक है। और IRDAI के बारे में और डिटेल में जानना है आपको तो यहाँ एग्जाम पे जाके IRDAI पे आप क्लिक करोगे तो IRDAI के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, ये भी आप पढ़ सकते हो, ठीक है जी। चलो वीडियो को छोटा ही रखना था हमने, इसीलिए मैं आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में चीज़ें नहीं बताऊंगा, बट आप हमारी वेबसाइट विजिट करके कोर्सेज से भी जुड़ सकते हैं और अदर इन्फॉर्मेशन भी ले सकते हैं। प्रीवियस ईयर पेपर चाहिए तो स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो, इसका लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो उम्मीद करूंगा बेहतर लगा होगा, चीज़ें समझ पाए होंगे। थोड़े से टाइम में, लिमिटेड टाइम में लिमिटेड चीज़ें मैंने बताई है, क्योंकि मैं पेपर के आउटपुट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। टाइम पास करना मकसद नहीं था। मैं उम्मीद करूंगा बेहतर तरीके से समझ पाए होंगे। अगर समझ आया तो एक कमेंट करने में गुरेज नहीं होना चाहिए। जितना एफर्ट हम लोग करते हैं आपकी तरफ से भी कमेंट जरूर मिले, वो हमें मोटिवेट करते हैं, तो ज़रूर करिएगा। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।